तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल में जो samsung का कीबोर्ड होता है उसके अंदर के नए फीचर बताने वाला हूँ, जो कि After One UI 4.0 के जो मुझे लगे हैं, ये नए नए फीचर ऐड हुए हैं। बहुत ही कमाल के नए फीचर हैं दोस्तों। ये नए फीचर क्या है, कहाँ मिलेंगे, कैसे यूज करना है, तो आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करेगा, वीडियो ऊपर देखिएगा तो ये आप सोच पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung keyboard के नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने यहाँ पर व्हाट्सएप पे। आपको भी अपने किसी भी ऐप में चले आना है और कीबोर्ड को ओपन कर लेना है। तो मैं अपने व्हाट्सएप पे आ गया हूँ। व्हाट्सएप पे आने के बाद मैंने अपने यहाँ पर अपने ही नंबर को खोल लिया और यहाँ पर कीबोर्ड को ओपन कर लिया है। कीबोर्ड को ओपन करने के जो सबसे पहला जो सेटिंग, सबसे पहले जो अपडेट बताने वाला हूँ वो है, या बोल सकते हैं नया फीचर बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको जाना होगा यहाँ न्यू सेटिंग पे। सेटिंग पे जाएंगे, सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर जो सबसे पहला चेंजेस दिया गया है कीबोर्ड को कंट्रास्ट को लेके। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे पहले अगर आप कीबोर्ड को कंट्रास्ट करते थे तो वहां पर आपको सिर्फ एक ही कलर दिखाता था, बट अब यहाँ पर आपको कैसे कैसे कलर दिखा रहा है कि अगर आपने वहां पर आप देखेंगे, अगर आपने नंबर की लगा के रखा है तो उसका कलर थोड़ा लाइट ऑरेंज टाइप का आएगा और जो कीबोर्ड का कलर रहेगा येलो रहेगा, एंड then जो भी सिंबल्स रहेंगे वो आपको यहाँ पर व्हाइट कलर में दिखेंगे। सेम ऐसे ही अगर दूसरी भी तरह की थीम है उसमें भी आपको अलग अलग डिस्क्राइब किया गया है कि नंबर अलग, वर्ड्स अलग एंड सिंबल अलग आपको ये दिख रहे होंगे। सबको यहाँ कैटेगराइज कर दिया गया है ताकि आप इजीली समझ सकें। जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे येलो कलर में मेरे पास कीज आ रही हैं और जो व्हाइट कलर में वहां पर सिंबल आपको दिख रहे हैं। तो ये वाले जो सबसे पहला चेंजेस ये यही है कि ये वाला अपडेट है यहाँ पर। दोस्तों जो सेकंड फीचर बताने वाला हूँ वो है स्पेस बार को लेकर। दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे स्पेस बार में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। बोल सकते हैं स्पेस बार के बगल में लेफ्ट हैंड राइट साइड आपको अलग अलग से यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं। लाइक लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर कॉमा का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर आपको अभी फिलहाल डंडा आ रहा है, वहां पर आपको डॉट का ऑप्शन भी मिलता है और अलग अलग अगर आप उसमें जाएंगे तो अलग अलग वहां पर आपको ऑप्शन मिलते हैं। आप देख रहे होंगे अगर आप चाहते हैं कि आपको इसमें सिर्फ एक ही तरफ ऑप्शन मिले और दूसरा आपको नहीं मिले तो आप उसके लिए यहाँ पर एक नया सेटिंग लेआउट दे दिया गया। उसके लिए आपको जाना हो सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है लेआउट पे। लेआउट पे जाएंगे तो आप यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको अब कोई भी बटन नहीं मिलने वाला। आप देखेंगे अब आपको कोई भी यहाँ बटन नहीं मिलने वाला, सिंपल ही आपको यहाँ मिल रहा है। अगर आपको सिंबल चाहिए हो तो आपको यहाँ पर जाके उसका यूज कर पाएंगे। तो सेकंड जो फीचर है वो ये है। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड बताने वाला हूँ वो बहुत कमाल का है। थर्ड फीचर में है क्या दोस्तों, अगर आप यहाँ पर आप देखेंगे जैसे कि मैंने आ, किसी भी चैट में जाऊंगा या फिर कहीं भी इसको व्हाट्सएप पर जाके इसको दोबारा से कीबोर्ड को ओपन करूंगा तो वहां पर आप देखेंगे आपको एक सजेशन का ऑप्शन मिल रहा है। बहुत शानदार लगता है मुझे फीचर। अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ। यहाँ पर आने के बाद जैसे ही मैं यहाँ पर कीबोर्ड को ओपन करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ बगल में आपको एक नया इमोजीज का ऑप्शन दे गया। कभी कभार अगर आप इसको अचानक से खोलेंगे तो थोड़ा रनिंग करता हुआ दिखता है। आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे नए आपको यहाँ पर इमोजीज दे दिए गए हैं। आप देख रहे होंगे नए इमोजीज दे दिए गए हैं। आप इसको क्रिएट भी कर सकते हैं। अगर आप डबल भी करना चाहें तो डबल भी क्रिएट कर सकते हैं। आपको प्लस पे क्लिक करना है, जिसको भी डबल करना है, लाइक मैंने ये कर लिया, और अगर आपको दूसरा लगाना है तो आप यहाँ पर उसको लगा सकते हैं और नेक्स्ट कर देंगे तो वो क्रिएट हो जाएगा। आपको क्रिएट करने के इतने सारे यहाँ पर ऑप्शन दे दिए गए हैं। जैसे भी आपको क्रिएट करना है क्रिएट कर देना है और उसके बाद वहां से उसको सेंड कर देंगे तो वो सेंड हो जाएगा। तो थर्ड फीचर ये है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ बताने वाला हूँ उसके लिए वापस आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ जाना है आपको स्वाइप टच एंड फीडबैक वाले ऑप्शन पे। जैसे इस पे जाएंगे, इस पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर स्पीक अ कीवर्ड इन लाउड वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पर आप देखेंगे आपको नया ऑप्शन मिल रहा है रीड डिलीट कैरेक्टर अलाउड। मतलब कि जो भी अगर आपने लिखा है और उसको डिलीट करते हैं तो आपको लाउड करके बताने वाला है। कैसे, लाइक मैंने यहाँ पर इसको ऑन करके रखा और मैंने फिलहाल इसको ऑफ कर दिया है, ठीक है। और मैं यहाँ पर आ गया हूँ और यहाँ पर मैं कुछ भी लिख रहा हूँ तो आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर वो कुछ भी टाइप हो रहा है, और अगर मैं इसको बैक करता हूँ तो डिलीट करने पर कुछ भी नहीं बोल रहा।
F E T
तो वही फीचर वो काम करने वाला है। आप यहाँ से जाएंगे, यहाँ पर जाएंगे, आपको जाना है स्वाइप एंड टच पे, यहाँ जाना है इस पे, और अब आप मैंने इस पर क्लिक कर दिया। और आप देखेंगे आप जब भी मैं किसी चीज़ को यहाँ से हटाऊंगा,
E delete F delete F delete T T.
ये देखिए, तो ये आपको एक एक तो आपको एक एक करके बताने वाला है कि कौन सा वर्ड वहाँ पर डिलीट हो रहा है। तो बहुत शानदार फीचर है ये वाला। कभी क्या रहता है कि हम नहीं समझ पाते कि कौन सा कुछ ज़्यादा लिखा है तो कौन सा हमने अल्फ़ाबेट डिलीट कर दिया, तो उसके लिए ये वाला फीचर बहुत शानदार दिया गया है। ये आपको यहाँ पर स्वाइप एंड टच के स्पीक एंड लाउड में मिल जाएगा और आप उसको वहाँ से डिलीट कर सक डिलीट करेंगे तो आपको वहाँ पर आपको लिटरेट करके बताने वाला है। दोस्तों यही लेटेस्ट नए फीचर थे samsung keyboard में जो कि मुझे लगे और मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।